नमस्कार दोस्तों, kanoon ka darwaza चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस एपिसोड में मैं आप सभी को जानकारी दे रहा हूँ, यदि समाज के किसी महिलाओं के नाम से ज़मीन का दस्तावेज है, कुछ संपत्तियां हैं, फैक्ट्री है, कारखाने हैं, मकान है, वह देहात हो या फिर शहर की ज़मीन हो, तो इस तरह की जो संपत्ति है यदि महिलाओं के नाम से है और वर्ष 2005 के बाद उनके पति की मृत्यु होती है और कुछ वर्षों बाद यदि वह महिला अपने पुत्रों के नाम से उस सारी संपत्ति को विल कर देती है, वसीयत कर देती है या फिर दानपत्र कर देती है या किसी तरह का सेल डीड बना देती है, तो क्या यह वैलिड हो सकता है? और यदि वैलिड है तो किस परिस्थिति में, और यदि वैध नहीं है तो फिर ऐसा कौन सा परिस्थिति हो सकता है? दोस्तों, यदि महिलाएं जिनके नाम से संपत्ति है, उनके नाम से दस्तावेज बना हुआ है और वह महिला स्वयं उस भूमि को अर्जित नहीं की है, उस मकान को स्वयं तैयार नहीं किया है, पत-, पति के द्वारा विरासत में उन्हें प्राप्त हुआ है, ससुराल से विरासत में प्राप्त हुआ है और दस्तावेज पर सिर्फ उनका नाम चल रहा है, बल्कि उन्होंने स्वयं अपनी कमाई से उस संपत्ति को अर्जित नहीं किया है, तो ऐसी परिस्थिति में यदि वह महिला अपने पुत्र मोह में आकर के या फिर कहा जाए कि पुत्रों के दबाव में आकर, पारिवारिक दबाव में आकर पुत्रों के नाम से वसीयत कर देती है और वहीं अपने पुत्री के अधिकार को, पुत्री के अधिकार से पुत्री को वंचित कर दिया जाता है या फिर उसकी उपेक्षा की जाती है, और यदि पुत्री इस तरह के विल को, इस तरह के सेल डीड को, इस तरह के दानपत्र को न्यायालय में चुनौती देती है तो क्या वह अपना हक प्राप्त कर सकती है? जी हाँ, इस तरह के जो महिलाओं के नाम से दस्तावेज बने हुए हैं, यद्यपि यह देखने में स्त्री धन जैसा लगता है और यदि वास्तव में यह स्त्री धन है तो वह उस संपत्ति को ट्रांसफ़र कर सकती है, दानपत्र कर सकती है, वसीयत लिख सकती है। परंतु यदि उन्होंने उस संपत्ति को स्वयं अर्जित नहीं किया है बल्कि उन्हें विरासत में प्राप्त हुई है, पति के द्वारा प्राप्त किया मिला है या फिर ससुराल से विरासत में प्राप्त हुई है, तो इस तरह का जो संपत्ति है वह ज्वाइंट property कहलाता है। और यदि वह ज्वाइंट property है तो ऐसी परिस्थिति में यदि कोई महिलाएं, कोई माता बहनें अपनी संपत्ति को पुत्रों के दबाव में आकर उन्हें पूरी की पूरी, सारी की सारी संपत्ति विल कर देती है तो यह वैध नहीं दिखता है। और ऐसी परिस्थिति में यदि उनकी पुत्री ऐसा महसूस करती है कि उन्हें उनके अधिकार से वंचित कर दिया गया है, उनके अधिकारों की उपेक्षा की गई है, तो वह इस तरह के गलत ढंग के दस्तावेज को न्यायालय में चुनौती दे सकती है और न्यायालय में चुनौती देकर उस भूमि में, उस संपत्ति में अपने अधिकार को प्राप्त कर सकती है, क्योंकि वह एक ज्वाइंट property है, सिर्फ उनका नाम चले आ रहा है, उन्होंने स्वयं उस भूमि को अर्जित नहीं किया है, उस संपत्ति को अर्जित नहीं किया है। इस तरह की जो पीड़ित महिलाएं हैं, इस तरह की जो पीड़ित पुत्रियां हैं, उन्हें संपत्ति का सारा ब्यौरा जुटाना होगा और उसके जो दस्तावेज हैं जैसे कि खतियान या फिर कहा जाए कि सेल डीड या जो वसीयत उनकी माता द्वारा गलत ढंग से कर दिया गया है उसका भी सर्टिफाइड कॉपी होना चाहिए। और इन सारे कागजातों को जुटाकर वह न्यायालय में अपने अधिकार की रक्षा के लिए, अपने अधिकार को प्राप्त करने के लिए, संपत्ति में शेयर लेने के लिए न्यायालय में दावा कर सकती है। तो दोस्तों, आज के इस एपिसोड में बस इतना ही कहना चाहूँगा। फिर अगले कानूनी वीडियो का, अगले कानूनी सलाह के लिए आप इंतज़ार करें।